चलो। Hello hi friends welcome back to Udaan digital. Udaan digital के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर और ऑफलाइन दोनों पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आज की अपनी पहली class है, class 10th स्टूडेंट्स जितने भी हैं, चलिए कहानी को शुरू करते हैं। सबसे पहला चैप्टर हमारा कौन सा है साहब? Chapter number one, unit number first start कर रहे हैं। और यूनिट नंबर फर्स्ट में भाई साहब आपको देखने को मिलेगा टॉपिक रियल नंबर। इसी को हिंदी में हम लोग कहते हैं संख्या पद्धति, नहीं सॉरी वास्तविक संख्याएं। क्या बोलते हैं साहब? वास्तविक। रियल मतलब वास्तविक, नंबर्स मतलब संख्याएं, ठीक है। तो ये हमारा पहला चैप्टर है आज का, और इसी चैप्टर के बारे में हम लोग आज डिस्कस कर रहे हैं, रियल नंबर्स, ठीक है। यूनिट नंबर फर्स्ट, वास्तविक संख्याएं। और आज की class में हम लोग क्या-क्या कवर कर चुके होंगे वो भी मैं अभी बता दूं। आज की class में मैं आपको दो चीजें इंपॉर्टेंट इस एक class में करवा दूंगा जो कि आपके चैप्टर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। क्या दो चीजें मैं आपको आज पढ़ा चुका रहूंगा। एक तो आपको ये पता होगा कि प्राइम फैक्टराइजेशन क्या होता है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड क्या होती है, और इसके क्वेश्चंस हमारी एक्सरसाइज में कहां पर है, प्राइम फैक्टराइजेशन। दूसरा हम समझ रहे होंगे एलसीएम एंड एचसीएफ। तो ये दो पोर्शन आज की class में आपके खत्म हो जाएंगे, और अगर आप लोग ये दो पोर्शन पढ़ लेते हो तो एक्सरसाइज 1.1 आपकी खत्म हो जाएगी। नई जो बुक आई उसके हिसाब से। पुरानी बुक में जो एक्सरसाइज है वो 1.2 है, 1.1 पुरानी बुक की हट चुकी है, तो नई बुक में 1.1 जो वो आपकी खत्म हो जाएगी। चलिए तो कहानी को शुरू करते हैं। आज की हमारी कहानी की शुरुआत करते हैं सबसे पहले, चूंकि हमारे चैप्टर का जो नाम है वो क्या है भैया, कौन बताएगा? रियल नंबर, हाँ या ना? तो रियल नंबर में हम एक रेंडमली नंबर उठा रहे हैं, उस नंबर को हमने लिया, मान लीजिए एक नंबर मैंने ले लिया 15। अब मैं ये देख रहा हूं कि इस 15 का अपन कैसे कैसे ऑपरेशन कर सकते हैं। ऑपरेशन से मेरा मतलब भैया ये है कि 15 को ऐसे कौन-कौन से नंबर हैं जो उड़ा सकता है, ऐसे दुनिया में कौन-कौन से नंबर हैं जो 15 को डिवाइड कर सकते हैं। तो हमने देखा कि 15, 15 is divisible by, 15 is divisible, 15 किससे किससे डिवाइड होता है साहब? तो हम लोगों ने देखा 1 से, 3 से, 5 से और 15 से। तो ये चार ऐसे नंबर हैं जो इस 15 को डिवाइड कर सकते हैं। बोलो हाँ या ना? चलो आगे बढ़ते हैं। तो इन्हीं चार नंबरों को हम लोग कहते हैं फैक्टर। क्या बोलते हैं? फैक्टर। अगर तुमसे कोई पूछ ले कि फैक्टर ऑफ 15 क्या होंगे, तो आप यही कहोगे सर 3, 1, 5 और 15। टोटल नंबर ऑफ फैक्टर कितने हो गए? चार। किसके? 15 के टोटल फैक्टर कितने होते हैं? चार। बात समझ में आ गई? अब आगे छोटी सी बात हमने समझी कि सर फैक्टर किसको बोलते हैं, समझ में आ गया बात? कोई नंबर है, उसको कौन कौन से नंबर डिवाइड कर सकते हैं, वही उसके क्या कहलाते हैं, फैक्टर। हाँ या ना? अब हम लोग समझते हैं, यहाँ पर मैं कुछ रेंडमली नंबर लिख रहा हूं, लिखूं क्या? अरे हाँ, तो मैंने लिखा दो, मैंने लिखा तीन, मैंने लिखा पांच, मैंने लिखा सात, मैंने लिखा ग्यारह। मैंने ये नंबर लिखे हैं और बाकी के नंबर नहीं लिखे हैं। बताओ क्यों? क्योंकि ये वो नंबर हैं जो कैसे हैं, ये सारे वो नंबर हैं भैया जो तुम जैसे हैं। कैसे हैं? ये सारे वो नंबर हैं जो, जो कैसे हैं, तुम जैसे, मतलब, मतलब हाँ, ये वो नंबर हैं जो केवल इनको भगवान उठा सकता है और ये खुद उठ सकते हैं। इनको हराने की शक्ति केवल दो लोगों में है, एक भगवान में और एक खुद में। तुम्हें अगर कोई उठाना चाहे या मुझे कोई उठाना चाहे तो केवल कौन उठा सकता है? या तो भगवान उठा ले या मैं खुद उठ जाऊं, बाकी किसी की औकात नहीं है। तो मैंने यहाँ जितने भी नंबर लिखे हैं ना, ये सब बेहतरीन बंदे हैं। इनको हराने के लिए दुनिया में कोई नहीं है, केवल एक भगवान हरा सकता है और एक वो खुद हार मान ले कि ठीक है भाई साहब, तुम जीते मैं हारा, और जो हारा उसको हारे का सहारा, ऐसा <laughs> हारे का सहारा खाटू श्याम तुम्हारा। चलो इस बार भी दसवीं में खाटू श्याम ही तुम्हारा ध्यान रखेगा क्या भाई? मेहनत भी करना पड़ेगा, वो तो रखेगा ही रखेगा। तो अच्छा, थोड़ी देर पहले तुम लोग चिल्ला चिल्ला के ये कह रहे थे साहब कि सर ये चारों इसके फैक्टर हैं। क्यों? क्योंकि ये चारों इसको उठा सकते हैं। एक चाहे तो इसको उड़ा दे, तीन भी इसको उड़ा सकता है, पांच भी उड़ा सकता है और पंद्रह खुद भी उड़ा सकता है, हाँ या ना? तो इसके चार फैक्टर हैं, पर ये वो नंबर है जिसके केवल कितने फैक्टर हैं? दो। तो हम लोग कह सकते हैं कि ये तुम जैसे का मतलब क्या हुआ? Prime number. ये जो नंबर हैं ये कौन से नंबर कहलाते हैं? ये प्राइम नंबर कहलाते हैं। कौन से साहब? इनको हम कहते हैं प्राइम नंबर्स। बात समझ में आ गई? अगर डेफिनेशन लिखना चाहे तो क्या लिखोगे? नंबर्स विच है ओनली टू फैक्टर। देखो इसके दो ही टुकड़े हैं, इसके दो ही टुकड़े हैं, इसके भी दो ही हैं। सारे नंबर जो मैंने लिखे हैं सबके कितने टुकड़े हैं? दो। सबके कितने टुकड़े हैं? दो। कितने हैं भाई? दो। तो हम कह सकते हैं numbers which have, numbers which have, only numbers which have only only two factor. ऐसे नंबर जिनके केवल कितने फैक्टर होते हैं? दो फैक्टर होते हैं, उनको हम लोग कहते हैं क्या? क्या कहते हैं भैया? प्राइम फैक्टर। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट। अच्छा, जो नंबर मैंने छोड़ दिए थे, कौन कौन से छोड़ दिए थे? मैंने चार छोड़ दिया था राजा, और क्या छोड़ा था? और, और नौ भी तो छोड़ा था, दस वाले। चलो, और थक गया रे। ये वो नंबर हैं जिसको भगवान उठा सकता है, वो खुद चाहे तो भी हार मान ले, पर कोई और है जो उसकी कमजोरी है। ऐसे यहां पर एक, बोलो बोलो, इसको हराने वाले, इसको हराने वाले, इसको हराने वाले, एक दो पांच दस। चलो यहां तक बात क्लियर है। तो हमने देखा कि ये जो नंबर थे ना, ये तुम जैसे हैं, और ये जो नंबर है ना, ये हम जैसे हैं। ठीक है, हम जैसे का मतलब क्या हुआ राजा? अरे मेरे को दिख ही नहीं रहा रे, चश्मा कहाँ है रे? हम जैसे मतलब हम लोग कंपोजिट हैं। हम लोग क्या हैं? तुम तुम्हारे मन के राजा हो, तुम्हारा मन हो तो छुट्टी के बाद घर जाओ, नहीं तो मंचूरियन खाओ, पर मुझे छुट्टी के बाद घर जाना पड़ेगा, ये मेरी मजबूरी है। मैं मंचूरियन बाहर नहीं खा सकता, घर का खाना मुझे खाना पड़ेगा। तुम अगर घर खाना नहीं खाओगे तो मम्मी डांटेगी नहीं, पर अगर मैंने नहीं खाया तो पत्नी डांट देगी भैया। देखो चलो, तो हम लोग ऐसे हैं कि हमको भगवान चाहे तो उठा ले, या हम खुद चाहे तो निकल जाए दुनिया छोड़ के, पर हमारे अलावा कोई और भी है जो हमें हराने को मजबूर है। कौन? ठीक है, कहने का मतलब कुल मिला के, ये तो फालतू की बातें मैं कर रहा हूं, कुल मिला के जो हमें मुद्दे वाली बात करनी वो क्या है? नंबर्स विच है more than two factor, which है, विच है, विच है more than two factor. Sir ऐसे नंबर जिसके दो से, जिसके दो से ज्यादा फैक्टर होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? कंपोजिट। क्या इतनी बात क्लियर है आपको भैया? इतनी क्लियर है? लाइट आ रहा है ज्यादा, थोड़ी देर के लिए आएगा, जैसे मुझे भी पहले शुरू में लगता था, है ना, बाद में वीडियो में चकाचक दिखेगा। घर जाके देखना यही बातें वहां आ रही होगी। और रोज देखना, नोट्स बनाना वहां से बनाना, यहाँ भी शांति सुनो, घर जाके वीडियो ओपन करना, यूट्यूब पर भी रहेगा, ऐप पर भी रहेगा, आराम से लिखना। यूट्यूब पर हर वीडियो नहीं रहेगा।
आज का वीडियो आ जाएगा, ठीक है? मैं उसमें अनलॉक कर दूँगा, पैसा नहीं भी दोगे तो भी ओपन होगा, बात के लॉक कर दूँगा। <laughs> फीस भर देना तब तक। चलो इधर आओ, उसको अपन डिस्कस करते हैं, पहले पढ़ लें। मुन्ना कलेक्टर साहब इधर, ये क्या है? कंपोजिट नंबर, ये क्या है? प्राइम नंबर, और ये एक नंबर था जिसका हमने ऑपरेशन कर डाला, ठीक है, और उसके सारे बच्चे बाहर। कौन? एक, तीन, पांच और पंद्रह। अब अब कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट ला रहे हैं, और ट्विस्ट क्या है जरा ध्यान दीजिएगा। कहानी में थोड़ा सा ट्विस्ट है, वो ट्विस्ट क्या है देखो जरा। एक तो ये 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 करके दिखाओ, देखो जरा भैया इधर देखो भैया, मुन्ना, ओ मुन्ना, चलो यहां तक क्लियर है आपको बातें। अब मैं यहां पर कुछ और नई चीजें लिखने जा रहा हूं, जरा ध्यान देना। अच्छा, आपसे मैंने थोड़ी देर पहले पूछा था कि बताओ चार के पंद्रह के फैक्टर कितने होते हैं, तो कितने होते हैं? चार। पर क्या ये चारों फैक्टर प्राइम नंबर हैं? नहीं। प्राइम किसको बोलते हैं? इनमें से वो नंबर जिसके दो ही फैक्टर होते हैं। ऐसे कौन से नंबर है? एक तीन, देखो तीन क्या है? प्राइम होता है, होता है कि नहीं प्राइम? और पांच, ये भी प्राइम है, ये भी प्राइम है, पर क्या पंद्रह प्राइम है? नहीं। पंद्रह एक ऐसा नंबर है जिसको भगवान उठा सकता है, खुद भी हार सकता है, पर दुनिया में और भी लोग हैं जो इसको हरा सकते हैं, इसकी कमजोरियां ये भी हैं। बोलो हाँ या ना? तो ये प्राइम कौन सा है? कंपोजिट है। तो अगर कोई तुमसे पूछ ले, अगर कोई तुमसे पूछ ले प्राइम फैक्टर ऑफ फिफ्टीन, तो क्या बताओगे? प्राइम फैक्टर ऑफ फिफ्टीन, पंद्रह के प्राइम फैक्टर क्या होंगे, तो क्या बताओगे? थ्री और फाइव। पर क्या आप ऐसे लिख के देखोगे कि इसमें कौन से प्राइम है कौन से नहीं है? नहीं। प्राइम फैक्टर करने का एक मेथड होता है। जैसे मैंने चैप्टर शुरू करने से पहले ही बोला था कि मैं आपको आज की class में दो चीजें सिखाऊंगा, एक तो और दूसरा यहां हम पहुंचने वाले हैं, ठीक है। कैसे पहुंचने वाले देखो जरा। सर पंद्रह के जब भी तुम्हें प्राइम फैक्टर निकालना हो तो हाँ ये फैक्टर होते हैं, हाँ इसमें से ये दो प्राइम है, ये दोनों क्या है? प्राइम है। भैया देखो जरा, और बेहतर लिखने की कोशिश करते हैं अपन चीजों को। चलो ये जो दोनों है ना, ये दोनों नंबर प्राइम है। कौन से दोनों नंबर? ये दोनों नंबर। ये दोनों नंबर कौन से हैं? प्राइम। और ये नंबर कौन सा है? कंपोजिट। और ये कौन सा है? ये नीदर प्राइम नॉर कंपोजिट। कौन सा? ये, ये भगवान है, यूनिवर्सल एक, ठीक है। तो अब हमसे क्या पूछा है सवाल में? हमसे पूछा है कि सर पंद्रह के प्राइम फैक्टर क्या होंगे, तो to find, to find prime factor of Method to find prime factor, method मैंने एक मेथड बताई आपको कि अगर प्राइम फैक्टर निकालना है तो वैसे लिखने की जरूरत नहीं है। अगर आपको प्राइम फैक्टर निकालना है तो वैसे लिखने की जरूरत नहीं है। आप लोग क्या करोगे, इस टाइप से कर सकते हो जो बचपन में करते थे, पंद्रह पाँच से भाग दिया कि तीन से नहीं, तीन से पांच बार, पांच से एक बार। तो मैं लिख सकता हूं, मैं लिख सकता हूं कि fifteen is equal to what, three multiply five. तो आप कहोगे सर यही तो दोनों प्राइम है। देखो हमने अब लिखे नहीं सारे फैक्टर, पर हमें यह पता चल गया कि पंद्रह के दो प्राइम फैक्टर हैं। मतलब ये जो मेथड है ना, इसी मेथड को हम कहते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। ये मेथड ही कहलाता है कौन सा। तो जब भी तुम्हें किसी नंबर के प्राइम फैक्टर करना हो, जब भी किसी सवाल में लिखा हो कि फाइंड द प्राइम फैक्टर, तो आप सीधे उठा के ऐसे काट पीट के रख देना, हाँ या ना? कुछ बात समझ में आई? इसी को बोलते हैं प्राइम फैक्टर करना, हाँ है ना? अच्छा ये दोनों प्राइम फैक्टर हैं, ये दोनों क्या है साहब? ये तीन और पांच किसके प्राइम फैक्टर हैं? पंद्रह के। ये और ये, ये दोनों के दोनों क्या है? ये वाला और ये वाला, ये दोनों के दोनों प्राइम फैक्टर हैं, हाँ या ना? और ये जो मल्टीप्लाई, इसको बोलते हैं प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं? तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूं कि मैंने एक नंबर को, मैंने एक नंबर को प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट के रूप में लिख दिया। एक नंबर था फिफ्टीन, उसको मैंने कैसे लिख दिया? प्राइम फैक्टर के प्रोडक्ट के फॉर्म में एक्सप्रेस कर दिया। इसी नंबर को, ये भी पंद्रह है, ये भी पंद्रह है, ये अलग नहीं है, ये भी पंद्रह ही है, पर ये तोड़ के लिखा हुआ है। और तोड़ा भी किसमें है? प्राइम फैक्टर में। तोड़ा भी किसमें है? यार दोस्त यार पंद्रह को तो मैं चाहूं तो ऐसे भी लिख सकता हूं, देखो तो जरा, पर क्या ये सही है? नहीं है, क्योंकि ये प्राइम फैक्टर नहीं है, ये कंपोजिट है, ये होता ही नहीं है। हमें कहा था किसी नंबर को किसमें तोड़ो? प्राइम में, तो हमने तोड़ दिया, हाँ या ना? चलो अब आपके क्वेश्चंस पर आते हैं। प्राइम फैक्टराइजेशन हो गया। अपन आपकी एनसीईआरटी की बुक निकाल के पहला सवाल देखते हैं। वो पहला सवाल आप घर जाके करोगे, उसमें से एक, उसमें से एक मैं कर दूंगा, और उम्मीद है कि अगर मैं एक कर दूंगा तो बाकी के बचे हुए चार आप कर लोगे, ठीक है। ये रहा class 10th, नया साल, नई बुक, maths, ये रहा maths, ये गो। सबसे पहला चैप्टर आपका रियल नंबर, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा। ये आपकी रही एक्सरसाइज 1.1। क्या तुम्हें दिख रहा है ए गुलशन? ये रहा आपका एक्सरसाइज 1.1। उसका सबसे पहला सवाल मत हल करना, इसको सॉल्व मत करो, पर यह बताओ कि प्रश्न तुम्हें पल्ले पड़ा वो क्या पूछ रहा है। केवल इतनी बात बताना कि क्या तुम्हें यह लिखा पल्ले पड़ रहा है। हर एक वर्ड समझ में आना चाहिए तो, तो हमने समझा। यार एक बात बताओ दोस्त, अगर मैं तुम लोगों को ये नहीं भी पढ़ाता ना, ये नहीं भी पढ़ाता तो भी तुम उसका आंसर देते, पक्का देते, क्योंकि तुम्हें टीचर ऐसे बताता कि बेटा इस नंबर को ऐसा कर लो, तुम कहते हाँ सर, तुम्हें पहले से आता है वो सिक्स सेवन एट में आपने सीखा हुआ ऐसा।
हाँ और सर कहता है अच्छा और कर लिया बेटा ये, अब इसको ऐसा लिख लो। बोले कैसे सर? बोले टू की power two multiply five multiply seven. बोले हाँ सर। बोले देखो आंसर यही है, उत्तर मैच करो पीछे। बोले हाँ यही है। हमने क्या किया हमको मालूम ही नहीं है, पर हमें यह पता है कि हम ऐसा कुछ करते आ रहे हैं बचपन से। अभी हमारे पास ये कहानी नहीं है, हम चीज़ों को समझ रहे हैं, रट नहीं रहे, ताकि हम फ्यूचर में जब नीट आई आई टी जेई वगैरह के एग्जाम दे तो वहाँ एक एक वर्ड को समझ पाएँ। वहाँ क्वेश्चन खेल होगा वर्ड में, अगर आप इस वर्ड को नहीं समझ पा रहे ना तो तुमसे ना हो पाएगा। हम लोग समझते हैं चीज़। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा है? एक्सप्रेस ईच नंबर, ये जितने भी नंबर है ना इन सबको एक्सप्रेस करना है। कैसे एक्सप्रेस करना है? प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई में। किसके प्रोडक्ट में? और ये तुम्हें आता है। अगर किसी भी नंबर के प्राइम फैक्टर निकालना तो मैंने क्या कहा, कौन सा नंबर लूं इसमें से बताओ जरा। एक मैं करूंगा, बाकी तुम। ये साहब कह रहे हैं पांच हजार पांच वाला, तो गिवन नंबर हमारे पास है। दुष्ट आदमी बात मत कर। गिवन नंबर क्या है हमारे पास? पांच हजार। हमसे प्रश्न में कहा गया है कि इसको एक्सप्रेस करना है। कैसे एक्सप्रेस करना है? प्रोडक्ट में। किसके प्रोडक्ट में? प्राइम फैक्टर के। तो प्राइम फैक्टर करने का मैंने आपको मेथड सिखाया था। अगर कभी भी आपको प्राइम फैक्टर करना है तो मेथड ये रहता है, किसी भी नंबर के प्राइम फैक्टर करने का तरीका। तो हमारे पास तरीका है, तरीका है ना, तो हम लगाएं तरीका। ये रहा हमारा तरीका, यहां पर लिखेंगे पांच हजार पांच, किससे भाग दे बोलो? पांच से, तो बोलो एक हजार एक, यही आएगा। एक हजार एक किससे डिवाइड हो रहा है देखो जरा, किससे डिवाइड हो रहा है? पांच पांच ग्यारह से हो रहा है, पक्का पक्का। तो ग्यारह से अगर हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो ग्यारह से डिवाइड होगा कितनी बार? ग्यारह नाम निन्यानवे, बचा कितना? एक, नाइन्टी वन। फिर किससे हो रहा है इक्यानवे? सात से। अरे सात से हो जाएगा, सात से हो गया कितनी बार? तेरह बार। फिर ये तेरह से। एक बात और, जरूरी नहीं है कि तुम पहले सात का ही भाग दो फिर ग्यारह का दो, इधर उधर भी हो जाए तो कोई दिक्कत, बस ध्यान ये रखना कि यहाँ प्राइम नंबर लेना है। देखो सारे प्राइम नंबर लिए मैंने, ग्यारह प्राइम है जो किसी से नहीं हारता, सात प्राइम है, तेरह प्राइम है। अब मैं इसको लिख सकता हूं कि सर हमें कहा गया था कि सारे नंबरों को, जितने भी नंबर हैं, पांच हजार पांच है, इसको हमें कैसे लिखना था? प्रोडक्ट में। किसके प्रोडक्ट में? प्राइम्स के। तो ये इसके प्राइम्स हैं, मतलब five multiply seven multiply eleven multiply thirteen. बोलो हाँ या ना? यही इसके प्राइम फैक्टर्स का हो गया। लास्ट में एक लाइन लिखने देना, that is, that is Product of, product of primes, prime factors, product of prime factors of 5005 is, is, is करके लिख देना, 5 मल्टीप्लाई, यही आपका आंसर। ये आपका तरीका होना चाहिए लिखने का, एग्जाम में भी अगर आता है तो ये पूरे लाइन लिखने चाहिए आखिरी में। क्या तुम्हें समझ आया? कोई डाउट? किसी एक को भी ऐसा डाउट हो तो बताओ, मैं रिपीट कर दूं। क्या एक और? मैंने आप लोगों से कहा था कि 30 तक के क्या कर लेना, पहाड़े याद कर लेना। क्या आ रहा है उसके प्राइम फैक्टर? 17, 9 नहीं है, 17, 19 और 23, तीन उसके प्राइम फैक्टर हैं। 17 गुणा 19 गुणा 23 जब करोगे तो आपको ये मिलेगा। पहले 17 का भाग दो, फिर 19 का भाग दो, फिर 23 का भाग दो। अरे यार ये कहाँ गया? चलो कौन सा था वो पांचवा? गिवन नंबर क्या था हमारे पास? नंबर क्या है वो? 7429, 7429। आपको पहले ये पता करना पड़ेगा कि इसमें भाग किसका जा रहा है, ये जो नंबर है इसमें किससे डिवाइड हो रहा है, ठीक है। तो आप लोगों ने डिवाइड करके देखा, किससे डिवाइड करके देखा बोलो, बोलो इसमें 7429 में पहले तुमने 3 से डिवाइड किया होगा, 3 से डिवाइड मत करो। ये देखो कि ये 9 कट गया, 7 2 9 4, 3 से डिवाइड नहीं होगा, 3 से डिवाइड नहीं होगा, 5 से होना ही नहीं है, है ना। 7 से डिवाइड हो रहा है क्या? आपने करके देखा भी होगा, नहीं हुआ। अब मेरी बात ध्यान सुनना, चूंकि आप क्लास 10th में ज्यादा दिमाग मत दौड़ाओ, है ना। अगर आप CBSE से बिलोंग करते हो तो, तो हो सकता है कि थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा सवाल आए। तो यदि आप CBSE के स्टूडेंट हैं तो भैया कहीं भी करके कुछ भी करके साम दाम दंड भेद जो लगाना हो लगाओ, पर कम से कम कहां तक के पहाड़े याद कर लो, 30 तक की टेबल आपको आनी चाहिए। कहां तक की? कम से कम वो ज्यादा करो चलेगा, चालीस का भी कर लो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें डिवाइड करो किससे आप, सत्रह से। सबसे पहला डिवीजन होगा उसमें सत्रह से, तेरह का भाग भी नहीं जाएगा उसमें, ठीक है। सत्रह का पहाड़ा बोलो, सत्रह चौक अड़सठ, सत्रह पंजे पिचासी, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, सेवनटीन फाइव जा एट्टी फाइव, ज्यादा हो जाएगा तो हम लोग क्या बोलेंगे, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, बचेगा कितना बेटा, कितना बच जाएगा, एट, एटी टू हो गया। अब आप बोलोगे सेवनटीन का टेबल फिर से, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, कितना बचा और, अरे सत्रह पंजे तो पिचासी हो जाएगा और यहां पर बयासी ही है, अरे है ना, तो कितना बचा फोर्टीन, फोर्टीन बचा तो वन फोर्टी, अरे कुछ मिस्टेक किया क्या इसमें, फिर से बोलो सेवनटीन का टेबल जरा एक बार, नंबर यही है seventy four to nine. Seventeen का टेबल जा भी रहा है, देखो पहले उसमें एक बार, मैं आपको एक चीज अलग से सिखा दूंगा कि किस नंबर का टेबल जाता है, उसके लिए अलग class होगी। कौन जल्दी कर लिया उसने, अरे उसने करा थोड़ी है, उसने केवल क्या किया है, आंसर शीट देखिए, फैक्टर क्या आ रहा है उसके सेवनटीन, सेवनटीन के बाद किससे डिवाइड होगा नाइनटीन से, और नाइनटीन के बाद डिवाइड होगा ट्वेंटी थ्री से। एक बार सेवनटीन से अगेन करो जरा, मैंने कुछ गलत तो नहीं किया। सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट होता है, सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव है ना, एटी फाइव ज्यादा हो जाएगा, तो सेवनटीन फोर जा सिक्सटी एट, कितना बचेगा यहाँ पर, सिक्स बचेगा, अरे सिक्स ही बचेगा, मैंने एट बचा दिया था, ठीक है। फिर सेवनटीन का टेबल बोलोगे तो सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, सेवनटीन थ्री जा फिफ्टी वन, कितना बच जाएगा बोलो यहाँ पर, थर्टीन, तेरह पक्का, तो यहाँ पर आ जाएगा पक्का तेरह बच रहा है ना, अरे नहीं रे, नौ और दो ग्यारह ही बच रहा है, एक सौ उन्नीस, और सेवनटीन सेवन जा, सेवनटीन सेवन जा वन वन नाइन, सत्रह का पहाड़ा सात बार बोलने पर एक सौ उन्नीस आता है, बोलो हाँ या ना। अब आप बोलोगे नाइनटीन का टेबल, नाइनटीन टू जा थर्टी एट, नाइनटीन टू जा थर्टी एट, कितना बच जाएगा, नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी, अब ट्वेंटी थ्री का टेबल दोगे तो ये वन, मतलब तुम्हें टेबल आना चाहिए, अगर टेबल नहीं आता तो तुम्हारे लाले पड़ने वाले हैं। अब option number two, option number one तो टेबल आना चाहिए, ऑप्शन नंबर टू है भैया इसको याद रखना कि ये जो नंबर आता है ना इसके तीन फैक्टर होते हैं, क्योंकि एग्जाम इतना समय थोड़ी ना होगा तुम्हारे पास। जो बच्चा स्मार्ट वर्क करता है ना वो यही करता है, क्योंकि उसने एग्जाम से पहले ही साल भर में इसको पंद्रह बार कर चुका होगा, और जब वो पंद्रह बार कर चुका तो अब उसको याद रहेगा कि सेवेंटी फोर ट्वेंटी नाइन के जो फैक्टर होते हैं वो सेवनटीन नाइनटीन ट्वेंटी थ्री होते हैं, वो याद करेगा। अगली बार कहीं भी दिखेगा ना तो तुम बोल दोगे। अगली बार मैं भी यहाँ पढ़ाऊंगा तो मैं बोलूँ, बोले इसके फैक्टर, तो बोले सर, तुरंत बोल देगा वो, क्या बोल देगा ऐसा। पर इसको याद रखो, दूसरा आएगा तो टेबल याद होना, मैं वही तो कह रहा हूँ। पर मान लो ये रिपीट हुआ तो वहाँ पर समय खराब नहीं करना है। बात समझ में आ रही है? तो हमने इसको लिख दिया किसे? 74 29 को एज अ प्राइम फैक्टर आप लिखोगे तो क्या लिखोगे? 17 मल्टीप्लाई 19 मल्टीप्लाई 23 अब कभी कभार एग्ज़ाम में क्या करता है तुम्हारा? CBSE वाला। एमपी बोर्ड में ऐसा नहीं होता। मेरी बात ध्यान सुनो, मैं क्या कह रहा हूँ। CBSE में ऐसा होता है, वो आपसे पूछ लेता है कि बताओ भाई इसके प्राइम फैक्टर आपने किए, इसमें पूछा नहीं है, पर CBSE में एक बार पूछा हुआ है कि इसके पहले तो प्राइम फैक्टर करो और फिर बताओ उन प्राइम फैक्टर में रिलेशन क्या है। रिलेशन बिटवीन इन तीनों में कोई रिलेशन है, वो रिलेशन बताना आपको। क्या रिलेशन है, कौन बताएगा? वो कंस्ट्रक्टिव प्राइम फैक्टर्स हैं या कंस्ट्रक्टिव प्राइम नंबर्स हैं। तो सत्रह के बाद प्राइम कौन सा था? उन्नीस आता है और उन्नीस के बाद तो तीनों के तीनों जो हैं सर कंस्ट्रक्टिव प्राइम है। ये एक लाइन लिखनी पड़ेगी। सर इसमें रिलेशन क्या है? सर तीनों जो प्राइम फैक्टर से हैं वो क्या है? कंस्ट्रक्टिव प्राइम है। ये उनका रिलेशन हो गया। कुछ बात समझ में आई? सत्रह कंस्ट्रक्टिव मतलब सत्रह के बाद जो प्राइम आता है वो कौन आता है? उन्नीस के बाद प्राइम कब आएगा? इक्कीस नहीं, तेईस आएगा। आई बात समझ में? तो कभी कभार ऐसा पूछ लेता है कि सर इसके प्राइम फैक्टर बता दिए और यहाँ पूछ लिया कि इसका रिलेशन बताओ। रिलेशन में हमने घूर घूर के देखा तो पता चला ये क्या है? कंस्ट्रक्टिव प्राइम से। तो वहाँ पर आपको लिखना पड़ेगा कंस्ट्रक्टिव प्राइम्स। हाँ या ना? चलो अब अपन आगे बढ़ते हैं। बाकी के कर लोगे आप? पक्का? नेक्स्ट टारगेट नंबर टू। जैसा कि हमने पहली पहले डिस्कस किया था क्या कि हम आपको आज की class में एक तो ये पढ़ा देंगे जो कि मैं पढ़ा चुका हूँ, दूसरा मैंने कहा था मैं एलसीएम और एचसीएफ पढ़ाऊँगा। तो अब हम लोग जा रहे हैं कहाँ पर? एलसीएम और एचसीएफ के पास। एल सी एम, मुन्ना इधर ध्यान देना जरा एक बार। ए छोरे, इसका मतलब होता है लिस्ट। लिस्ट मतलब छोटा, बोले सबसे छोटा, ठीक है? लिस्ट मतलब सबसे छोटा। इसका मतलब होता है कॉमन। कॉमन मतलब जो सब में पाया जाता हो। कॉमन मतलब जो सब में पाया जाता हो। और इसका मतलब होता है राजा मल्टीपल। मल्टीपल मतलब जो मैं तुम्हें अभी बोल रहा था। क्या बोल रहा था मैं? तीस तक के पहाड़े याद करना। उन पहाड़ों को ही क्या बोलते हैं? मल्टीपल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? तू भी बोल ले। <laughs> ठीक है, अब अपन लोग शुरू करते कहानी को। मल्टीपल मतलब होता है भैया तुम्हारा ध्यान इधर होना चाहिए। कॉमन मतलब ऐसा बंदा जो दो मुंडिया हो, सभी में हो, लांडई जैसा। और लिस्ट मतलब सबसे छोटा, सबसे छोटा। ठीक है, मान लो मान लो मैंने आपको दो नंबर दिए, एक नंबर दिया मैंने आपको पंद्रह और एक नंबर दिया मैंने आपको अट्ठारह। मैंने कहा भैया, मैंने कहा इनका एलसीएम निकालो। मैं कह रहा हूं भाई पंद्रह का और अट्ठारह का बताओ एलसीएम क्या होगा। तो इसका मतलब क्या होता है, सुनना जरा ध्यान से भैया, है ना। इसका मतलब क्या होता है, नंबर मैं बदल रहा हूं, एक नंबर मैंने लिया तीस और एक नंबर लिया मैंने पैंतालीस, ठीक है। मैंने कहा बताओ एलसीएम किसका, तीस का और पैंतालीस का। किसका एलसीएम, तीस का और पैंतालीस का। अब यहां पर एक एक वर्ड को उठाना, एक एक वर्ड को। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि सर एलसीएम में सबसे पिच्छू क्या लिखा है, मल्टीपल। मल्टीपल मतलब क्या होता है, पहाड़ा। तो हम भी पहाड़ा बोलते हैं, किसका पहाड़ा, जो नंबर हमें दिया उसका। बोलो तीस के पहाड़े में क्या आएंगे, मल्टीपल ऑफ थर्टी लिखूं, मल्टीपल ऑफ थर्टी। तीस के मल्टीपल बोलो क्या होंगे, तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस, एक सौ पचास, एक सौ अस्सी एंड सो ऑन। ऐसा ही आगे भी जाएगा। सबका पहाड़ा बोलना है, इसका पहाड़ा भी बोलो, मल्टीपल ऑफ पैंतालीस का पहाड़ा बोलो, और बस कक्का किक्की आ गई यहां से। दो नंबर बोल देते हो, फिर उसके बाद का का की करने लग जाते हो, आता है नहीं पहाड़ा। चलो, तो हम लोगों ने एक काम तो कर लिया, हम लोगों ने एलसीएम निकालना था, एलसीएम का केवल अभी एक काम हुआ है, क्या, मल्टीपल निकाल लिया मल्टीपल। अब ये कह रहा है कि सर मल्टीपल के साथ क्या निकालो, कॉमन ढूंढो। अब आप इन दोनों में मल्टीपल में कॉमन ढूंढो। कॉमन देखो यहाँ नब्बे है, यहाँ भी नब्बे है, यहाँ एक सौ अस्सी है, यहाँ भी एक सौ अस्सी है, और आगे भी कॉमन होंगे। पर हमें कॉमन में भी क्या ढूंढना है, छोटे वाला। तो छोटा ये वाला है कि ये वाला है? तो इसका मतलब, इसका मतलब अगर हम एल भी देखें, सी भी देखें और एम भी देखें, किसका, तीस का, मतलब पहाड़ा। हम पैंतालीस का और तीस का पहाड़ा ढूंढने निकले हैं। पहाड़ा भी कौन सा, कॉमन वाला, कॉमन में भी कौन सा, सबसे छोटे वाला। तो वो क्या निकल के आया, तो एलसीएम कितना आया, नब्बे। मतलब तुम्हें ऐसे सवाल एग्जाम में देखने को मिलेंगे, नीट आईआईटी जेई में कभी जाओगे तब, या फिर अभी भी ओलंपियाड जैसी एग्जाम या एनटीएससी एग्जाम 10th में अगर आप देते हो, तो ये जो मैं क्वेश्चन बोलने जा रहा हूं ये आपकी बुक में नहीं है। जो क्वेश्चन मैं बोलने जा रहा हूं वो आपकी बुक में नहीं है। मैं क्या कह रहा हूं कि भैया आपकी स्कूल है, पहली से पांचवी तक की class अलग लगती है और पांचवी से लेकर दसवीं तक की अलग। पहली से पांचवी का जो लेक्चर है वो तीस मिनट का होता है। कितने मिनट का? और छठवीं से लेकर दसवीं का लेक्चर, तो इसका मतलब कि जो पांचवी तक के बच्चे हैं उनकी class में जो बेल बजेगी वो हर, क्योंकि वहां का लेक्चर ही तीस मिनट का है, बोलो हाँ या ना। और तुम लोगों की class में जो बेल बजेगी वो हर, बट कहानी में ट्विस्ट ये है कि सबसे पहला लेक्चर सबका सात में लगा था सात बजे। तो मैं ये कह रहा हूँ कि सबके, सबसे पहला लेक्चर सबका लगा था सात बजे। कितने बजे? फिर उसके बाद ये लेक्चर कब कब लगेगा? सात बज के तीस मिनट पे। सात बज के साठ मतलब आठ बजे। फिर साढ़े आठ, फिर नौ, ऐसे ही तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि सात बजे दोनों घंटियाँ साथ में बजी। अब दोबारा कितने बजे साथ में बजेगी? दोनों घंटियाँ एक साथ कब बजेगी? तो आप ये देखोगे कि सर नब्बे मिनट के बाद ये भी बज रही है और नब्बे मिनट के बाद, पर नब्बे मिनट में ये तीसरी बार बज रही है और ये बोलो हाँ या ना। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि किसी class में एक घंटी जो है वो तीस तीस मिनट में बजती है, एक घंटी जो वो पैंतालीस मिनट में बजती है तो दोनों घंटियाँ वापस से दोबारा कब साथ में बजेगी? तो आप क्या बताओगे? नब्बे मिनट के बाद। कहने का मतलब पहली बार में अगर सात बजे बजी थी तो आप कब बजेगी? डेढ़ घंटे के बाद मतलब साढ़े आठ बजे, एक साथ बजेगी। फिर डेढ़ घंटे बाद और बजेगी, एक सौ अस्सी मिनट में। पर हमें ये चाहिए नहीं। हाँ या ना? तो ऐसे सवालों में तुम्हें खुद ही समझना पड़ेगा। वहाँ बोलेगा थोड़ी कैल्शियम निकालो। तुम खुद समझ जाना कि कोई चीज़ बार बार तीस तीस मिनट बज रही है, कोई पैंतालीस पैंतालीस मिनट बज रही है मतलब ये पहाड़ा चल रहा है। पहाड़ा मतलब एलसीएम। जैसे एक सवाल आपके बुक में है कि भाई सोनिया और कौन है? रवि और सोनिया। तो रवि और सोनिया इसके चक्कर लगाते हैं। किसके चक्कर लगाते हैं? इसको देखो दुष्ट आदमी को, बोले सोनिया के चक्कर लगाते हैं। तो ऐसे ही करता होगा स्कूल में। क्यों? क्या भाई? बेटा अभी चक्कर लगा लेगा तो बाद में तेरे को चक्कर आएँगे फिर। अभी पढ़ लेगा तो बाद में तेरे को चक्कर नहीं आएँगे और फिर सोनिया को घुमा भी सकता है। क्या भाई? गलत बोल रहा हूँ क्या? या तो अभी चक्कर लगा लो या बाद में घुमा लेना। अभी चक्कर नहीं लगाओगे, पढ़ोगे तो बाद में कुछ अच्छी नौकरी लग जाएगी तो घुमाने लायक रह जाओगे। और अभी चक्कर लगाओगे तो बाद में तुम्हें चक्कर फिर लगाना पड़े, हैं? चलो इधर ध्यान दो। इधर भैया, सोनिया है और रवि है। कहा कि सोनिया जो है ना, इस चक्कर, इस राउंड को कितने मिनट में लगाती है मान लो? तीस मिनट में। और रवि जो है इस राउंड को पैंतालीस मिनट में लगाता है। दोनों ने यहाँ से दौड़ना शुरू किया तो दोबारा वो इसी पॉइंट पर कब मिलेंगे? तो आपको दिमाग नहीं दौड़ाना है। आपको ये देखना है कि तीस मिनट में आएगी यहाँ, फिर और साठ में आएगी, फिर नब्बे में आएगी। इसका मतलब क्या हो रहा है? पहाड़ा चल रहा है। जैसे ही पहाड़ा दिमाग में आया तो आप एलसीएम निकाल के छोड़ देना। क्या निकाल दोगे? एलसीएम। अब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि एलसीएम निकालने का तरीका ये नहीं है। एलसीएम निकालने का तरीका ये नहीं है। ये तो मैंने समझाया इस वर्ड को। जब आपको एलसीएम निकालना हो तो क्या करोगे? आप वही करोगे। जैसे तीस है, किसका एलसीएम निकालना है? तो आप तीस के प्राइम फैक्टर करना। किससे भाग दूँ? दो से। बोलो कितना? है ना? और पैंतालीस को डिवाइड करेंगे तो?
हाँ या ना? अब आप लोग क्या करना, आपने तीस के प्राइम फैक्टर किए, कितना है? दो की पावर एक तो और पैंतालीस का मतलब? हाँ या ना? तो अगर आपको एलसीएम निकालना है दोनों का, किसका एलसीएम? तीस का और, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर सब फैक्टर लेना है, कोई छोड़ना मत, एक एक फैक्टर को ले लेना, एक को भी मत छोड़ना। तो ये जितने भी फैक्टर हैं सबको यहाँ लेना है, किसको किसको लेना है? दो को, तीन को, और क्या इसके अलावा कोई और है? और पावर जो है ना, पावर बड़ी वाली लेना। जब भी आप एलसीएम निकालो तो सारे फैक्टर लेना है, प्लस पावर कौन सी लेना है? बड़ी वाली। कौन सी पावर? हाँ उसको आंगलियां घुसा नहीं तो पावर कौन सी लेना है? बड़ी वाली, ठीक है। अब मुझे बताओ, देखो दो तीन पांच सबको ले लिया हमने, दो वहां आ चुका है, तीन भी आ चुका है, पांच भी आ चुका है, तीन आ चुका है, पांच भी आ चुका है। बड़ी पावर कौन सी? सर यहाँ दो की पावर एक है, यहाँ तो दो है ही नहीं, तो बड़ा एक ही हुआ। सर यहाँ तीन की पावर दो है, यहाँ एक है, तो बड़ा कौन है? दो है। सर यहाँ पांच की पावर एक है, यहाँ भी एक है, तो बड़ा भी एक ही हुआ। तो ये आपका आंसर आ गया नब्बे। यहाँ हमने ऐसे निकाला था, पर एग्जाम में आपको कैसे निकालना है? जब भी कोई दो नंबर दे तो पहले उसके प्राइम फैक्टर करना, प्राइम फैक्टर के बाद बात कर, प्राइम फैक्टर करने के बाद क्या करोगे? एलसीएम, और एलसीएम में किसको लोगे? प्राइम फैक्टर में से सबको लेना, छोड़ना किसी को मत, सबको ले लिया, और पावर कौन सी? हाईएस्ट। क्या इतनी बात क्लियर है? एलसीएम क्लियर हो गया। चलो अपन लोग बढ़ते हैं अब किसकी तरफ? एचसीएफ की तरफ। तो हेडिंग डालेंगे हम लोग H C F. H C F का मतलब क्या होता है? हाईएस्ट। यार देखो कंफ्यूज मत होना, यहां पर लिस्ट लिखा था, यहां पर फिर भी हम फैक्टर सबके सब ले रहे थे, यहां पर लिस्ट लिखा है फिर भी पावर बड़ी ले रहे हैं, और यहां पर हाईएस्ट लिखा है फिर भी पावर और फैक्टर कॉमन लेंगे, छोटी लेंगे। चलो कॉमन का मतलब वही का वही, और फैक्टर। अब नंबर कौन से वही वाले, कौन से? तीस और पैंतालीस। एक नंबर तीस है और एक नंबर, तो फैक्टर किसके? तीस के। इस बार हम मल्टीपल नहीं निकालेंगे, क्या निकालेंगे? देखो इससे पहले मैंने यहां मल्टीपल था, एलसीएम में क्या था? एलसीएम में क्या था? मल्टीपल था, और एचसीएफ में क्या है? फैक्टर का मतलब होता है टुकड़े करना, क्या करना? गुणनखंड करना, क्या करना? गुणनखंड। तो हम लोग इनके गुणनखंड कर रहे हैं, गुणनखंड मतलब फैक्टर। अच्छा फैक्टर मैंने बता दिया ना तुमको शुरू में, फैक्टर मतलब क्या होता है कि कौन से ऐसे नंबर है जो तीस को उड़ा सकते हैं? सर एक, दो, तीन, पांच, छह, दस, पंद्रह, तीस। बोलो हाँ या ना? पंद्रह को, पैंतालीस को, एक, तीन, पांच, नौ, नौ भी तो उड़ा सकता है। पंद्रह और पैंतालीस, बस। ये किसके फैक्टर? तीस के। ये बोलो, क्या हमने ये काम कर लिया? अब हम क्या करें, फैक्टर में क्या ढूंढें? कॉमन। सर कॉमन ये एक भी है, ये तीन भी है, पंद्रह भी है, पांच भी है, पंद्रह भी है, बस। और कोई कॉमन है क्या? पर हमें कॉमन में कौन सा देखना है? बड़े वाला। बड़ा कॉमन कौन है? पंद्रह। तो एच सी एफ क्या हो गया? किसका? तीस का और क्या है? पंद्रह है। क्या है? अब मेरी बात को बड़े ध्यान सुनना, ध्यान से भैया ना, ये एक कहानी है जो आप समझ गए तो बहुत सारी चीजें और क्लियर होगी फ्यूचर में आपको। एलसीएम एक ऐसा नंबर होता है जो इनके पहाड़े में आता है, तीस के पहाड़े में भी आएगा। और मतलब अगर तुम्हें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अगर आता है ना तो वहां आपको एलसीएम निकालना मत। आपसे बोला है दो नंबर दिए एग्जाम में, क्वेश्चन में दो नंबर दिए, बोला एलसीएम क्या होगा बताओ इनमें से, इनमें से, तो तुम्हें एलसीएम निकालना नहीं है, केवल ये देखना है कि जो नंबर तुम्हें दिए हैं उन नंबरों के पहाड़े में कौन सा नंबर आ रहा है। कुछ बात समझ में आई? जैसे नब्बे जो है वो तीस के पहाड़े में भी आएगा और इसका मतलब ये एलसीएम है। एलसीएम नंबरों के पहाड़े में आता है, जिनका हमने एलसीएम निकाला है उनके पहाड़े में कौन आता है? एलसीएम। जिनका हमने एलसीएम निकाला है उनके पहाड़े में कौन आता है? एलसीएम आता है। पहाड़ा समझते हो ना? तीस के पहाड़े में नब्बे आएगा और पैंतालीस पहाड़े में भी, मतलब जो एलसीएम है वो पहाड़े में आता है। एलसीएम कहाँ में आता है? मल्टीपल मतलब पहाड़े में आता है। और एचसीएफ, एचसीएफ पहाड़े में नहीं आता। एचसीएफ क्या होता है देखो सर, एचसीएफ के पहाड़े में नंबर आते हैं। मैंने दो बातें बोली, ध्यान समझे आप। एलसीएम नंबरों के पहाड़े में आता है और एचसीएफ के पहाड़े में नंबर ही आते हैं। देखो जरा, पंद्रह के पहाड़े में तीस आता है, तो निकालना नहीं है। ऑप्शन में अगर दिया है तो सीधा ऑप्शन उठाओ, डिवाइड करके देखो जा रहा है क्या भाग जा रहा है, मतलब वो एचसीएफ है। मान लो आपको दो नंबर दिए हैं, मैंने कहा सी इसका एचसीएफ है, सी क्या है? तो सी अगर एचसीएफ है ना तो बेटा पक्का पक्का इससे ये भाग जाता है, इससे भी जाता है। समझ में आ रही बात? नहीं आ रही है। और अगर मैं कह रहा हूं ए और बी का एलसीएम डी है, ये एलसीएम है, क्या है? तो इसका मतलब ए का भाग भी डी में जाएगा और हाँ या ना, ये बात समझ में आ गई? चलो इससे क्या चीजें क्लियर होगी वो जब ओलंपियाड वगैरह दोगे तब समझ में आएगा। फिलहाल के लिए क्लियर है। पर एग्जाम में हम एचसीएफ ऐसे हम कैसे निकालेंगे, वही कहानी फिर से दोहराएंगे। कौन सी कहानी भाई? ये वाली। तीस के प्राइम फैक्टर क्या होते हैं? दो तीन पांच। तीस का मतलब होता है दो की घात एक, तीन की घात एक, पांच की घात एक। ये शादी हो चुकी है, एक दुल्हन एक दूल्हा और एक तीन, देखो ठीक है। एक कौन है? पैंतालीस मतलब तीन की पावर दो पांच, यही होता है। जब एचसीएफ निकालना हो, किसका एचसीएफ?
तो क्या करना है, मैं रिपीट कर रहा हूँ, नए बच्चे ध्यान देना कोई हो तो। एलसीएम में हम क्या करते थे, सबको लेते थे, किसी को नहीं छोड़ते थे, सबको लेते थे, एक को भी नहीं छोड़ा वहाँ से, जितने भी नंबर वहाँ लिखे सबको उठा लिया, रिपीट नहीं करना है बस, ठीक है। और एचसीएफ में सबको नहीं लेना है, कॉमन को लेना है। आप ये देखो इन दोनों में कॉमन कौन है सर, तीन यहाँ पर भी और तीन कॉमन को लेना है, यहाँ पर पाँच और यहाँ भी पाँच को भी लेना है। पावर कौन सी लेना है, कम वाली, तीन की पावर दो, तीन की पावर एक, कम पावर, पाँच की पावर एक, कम पावर एक ही होगी, तो आंसर कितना आ गया, देखो पंद्रह वहाँ भी आया। देखो मैं रिपीट कर रहा हूँ, एलसीएम में सबको लेना है, पावर ज्यादा वाली, एचसीएफ में सबको नहीं लेना है, कॉमन वाले लेना है, पावर कम वाली। हाँ या ना, कोई डाउट? और रिपीट करूँ, एलसीएम में सबको लेना है, जो फैक्टर इसमें सबको उठा लो, यहाँ रख लो, और पावर कौन सी, ज्यादा वाली। एलसीएम में क्या करना है, ईच फैक्टर लेना है, ईच फैक्टर लिख दो यहाँ पर, ईच फैक्टर मतलब सबको लेना है, और पावर कौन सी, मैक्सिमम वाली, मैक्सिमम मतलब ज्यादा वाली। और एचसीएफ में क्या करना है, एचसीएफ अगर निकालना हो तो क्या करना है, यहाँ पर ईच को नहीं लेना है, केवल कॉमन फैक्टर लेना है। कौन कौन से फैक्टर उठाना है, ये फैक्टर है और ये भी फैक्टर, इसमें से कॉमन उठा लो, और पावर कौन सी, मिनिमम। बस इतनी सी बात है। एग्जाम में आपको ऐसे करना होता है। कोई डाउट? कोई डाउट? अगला, अगला देखना जरा, मैं यहाँ लिख रहा हूँ साहब, relation between, relation between LCM, HCF and numbers. जैसे मान लो तुम्हारे पास दो नंबर थे, कौन से दो नंबर थे अभी बताओ जरा, कौन से दो नंबर थे भैया? अरे दो नंबर थे ना, एक था तीस और एक था पैंतालीस, और मैंने इनका एलसीएम निकाला, कितना आया था, नब्बे, और एचसीएफ कितना आया था, पंद्रह। अब मेरे पास टाइम बचा हुआ है तो मैं फालतू आदमी करूँगा क्या, तो मैंने टाइम पास शुरू किया, मैंने इन दोनों का मल्टीप्लाई किया इनका, तो इनका जब मल्टीप्लाई किया तो बोलो कितना है, पैंतालीस तिया एक सौ, बोलो पैंतीस, तेरह सौ पचास आया। इनका मल्टीप्लाई करेंगे तो तेरह सौ पचास आएगा। क्या आ रहा है, क्या आ रहा है? और फिर मेरा मन किया कि इसका भी मल्टीप्लाई करते हैं, तो पंद्रह नाम एक सौ, सर इनका मल्टीप्लाई भी यही आ रहा है, इनका मल्टीप्लाई भी यही आ रहा है। तो मुझे एक बात पता चली कि सर नंबरों का जो प्रोडक्ट होता है वो बराबर होता है उनके एलसीएम और उनके एचसीएफ के प्रोडक्ट के। तो यहाँ से हमें एक बात पता चली कि प्रोडक्ट ऑफ, प्रोडक्ट मतलब multiply, product of two numbers, क्या बात पता चली, product of two numbers Product of two numbers is equal to product of product of their their LCM and HCF. दो नंबरों का प्रोडक्ट उनके एलसीएम और उनके एचसीएफ के बराबर होता है, ये तुम्हें याद रखना है। बोलो हाँ या ना, कोई डाउट? अगर मान लो मैं आपको एक सवाल दे दूं साहब, मैं एक सवाल दे दूं, if if H C F of thirty and forty five is equal to fifteen, find find LCM. मैंने एक सवाल आपको दे दिया, मैंने एक सवाल दिया आपको कि भाई एच सी एफ तीस और पंद्रह, पैंतालीस का पंद्रह है, मतलब तुम्हें यहाँ पर दो चीजें नहीं पता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, ध्यान दो इधर। अगर मुझे नहीं भी एलसीएम दिया हो, नहीं भी एचसीएफ दिया हो, तो भी मैं निकाल सकता हूं। अगर मेरे पास केवल दो नंबर हो तो मैं एचसीएफ निकाल सकता हूं, केवल दो नंबर हो तो। अगर मेरे पास केवल दो नंबर हो तो क्या मैं एलसीएम निकाल सकता हूं? सिर्फ मेरे पास दो नंबर होने चाहिए, एक्स और, तो मैं एलसीएम भी निकाल सकता हूं। और बट यहां पर कहानी में ट्विस्ट क्या है, दो नंबर तो हैं, मैं निकाल सकता हूं एलसीएम, पर इसने एचसीएफ भी दिया है, तो दिया है तो हम इसका यूज करेंगे। अब हम पूरा एलसीएम नहीं निकालेंगे, हम यहां पर लिखेंगे we know that, हमें पता है एक बात, क्या पता है, we know that, हमें पता है कि दो नंबरों का जो प्रोडक्ट होता है वो उनके एलसीएम और एचसीएफ के प्रोडक्ट के, क्या पता है तुम्हें? अरे अभी तो बताया था ये, हाँ या ना? तो मैंने यहां पर लिखा सर एक्स कितना है तीस, वाई कितना है, एलसीएम हमें मालूम नहीं है, पता करना है, देखो जरा, और एचसीएफ कितना दिया है, तो हमें एलसीएम निकालना है, तो पंद्रह जाएगा बटे में, तो तीस गुणा पैंतालीस बटे में क्या आ गया पंद्रह, बरोबर एलसीएम, पंद्रह से कटा तीन बार, तो एल का मान कितना आ गया देखो जरा, आ गया नब्बे। अब मैंने वैसे एलसीएम नहीं निकाला जैसे मैं निकालता हूं, मैंने दूसरा तरीका लगा लिया, इसमें जल्दी आंसर आ गया। हाँ या ना, कोई डाउट, कोई डाउट है क्या? चलो आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा दिमाग डालते हैं यहां पर प्रेशर, मैं ये बता, बताऊंगा नहीं अब, जितना मैंने थ्योरी पढ़ा है ना उसके बेसिस पर ये आपको आ जाएगा। आत्मा आई क्या, देखना यार कि किसी के पास डब्बी डुब्बी तो नहीं है कि चार बजे आ जाना लेने मेरे को, क्या रे, किसी के पास कोई डब्बी डुब्बी तो नहीं है? नीरज के पास है? चलो जरा इन, अरे यार बेटा कंचना टू, देखो जरा, तुम्हें लगता है कि तुम ये सवाल कर लोगे आप? देखो जरा, फाइंड एलसीएम और ये दो नंबर है, निकाल लोगे। एलसीएम में क्या करना है, Each factor maximum power. HCF में कॉमन फैक्टर मिनिमम पावर। पर पहले उसके फैक्टर ऐसे करके कर लोगे दोनों के? चलो तो ये तीनों आप करोगे, नहीं आएगा तो मुझसे पूछोगे, बरोबर है? ट्राई करके देखो भैया एक बार। चलो अच्छा, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तीन तीन नंबर दिए, उससे क्या फर्क पड़ना है यार, उससे कोई फर्क पड़ना है? बारह का मतलब होता है, देखो जरा एक रफ आइडिया दे रहा हूं तुमको, बारह का मतलब होता है दो दुआ चार तिया बारह, मतलब दो की पावर दो गुणा तीन। पंद्रह का मतलब तुम्हें पता है और इक्कीस का मतलब भी पता है। अगर आपको एलसीएम निकालना है तो क्या करते हैं, सारे फैक्टर लेना है, मतलब दो भी लूंगा, तीन भी लूंगा, पांच भी लूंगा, और पावर कौन सी हाईएस्ट, दो की पावर हाईएस्ट दो, तीन की पावर हाईएस्ट एक, पांच भी एक, सात भी एक, तो ये आपका एलसीएम आ गया, गुणा कर लेना। एचसीएफ में क्या करोगे, कॉमन, कॉमन क्या है बोलो, ये तीन कॉमन नहीं है तो हमने तीन, पावर कौन सी मिनिमम, आंसर कितना आ गया, आया कोई डाउट? बस उसके बाद हमें क्या करना है, इस वाले सवाल में देखो, इस वाले सवाल में वेरीफाई भी करना है, जैसे मैंने किया था, ये वेरीफाई किया था मैंने, देखो दो नंबरों का प्रोडक्ट उनके एलसीएम एचसीएफ के बराबर होता है। आपको दो नंबर दिए थे, आपने एलसीएम निकाल लिया, आपने एचसीएफ निकाल लिया, उसके बाद आखिरी में क्या करना, नंबरों का गुणा करना, इनका भी गुणा करना, बरोबर आ जाए तो इसका मतलब वेरीफाई हो गया। हाँ या ना, कोई डाउट? चलो, तो इसका मतलब कि उम्मीद है आप यहां से लेके आज की class में यहां तक के सवाल सीख चुके हो, चौथे नंबर के, ये कर लोगे? दो नंबर दिए हैं, एचसीएफ दिया है, अरे हाँ या ना? चलो, तो आज की class में आपका जो होमवर्क रहेगा, एक्सरसाइज होमवर्क, ये घर से करने, करना है आपको। होमवर्क में क्या रहेगा, एक्सरसाइज 1.1 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से कहां तक, क्वेश्चन नंबर फोर तक, ये आप करके आओगे। फिफ्थ सिक्स सेवन में करवाऊंगा, ठीक है। ये आपके नेक्स्ट डे की class में होगा, नेक्स्ट class. कोई डाउट है यहां तक? बरोबर है? पीडीएफ नोट्स में आपको ग्रुप में भेज दूंगा, ये वीडियो ग्रुप में डाल दूंगा, ग्रुप में मतलब ऐप पर और यूट्यूब पर। व्हाट्सएप पे एक घंटे का वीडियो।